नमस्कार में हूँ बंदा शर्मा आप देख रहे हैं विजनेस की बात को ब्रान मोधी सरकार ने टिक टॉक और शेरिट समेथ 59 चीनी आप्स को बैन कर दिया है कैसे लागू हुगा सरकार कादेश Microsoft Company के Localization Director और Tech Expert बालेंदू शर्मा दादीच के मताबिक सरकार Google Play Store और Apple को अपने iOS प्लेट्पॉर्म से इन आप्स को हटाने का निर्देश देगा इसके बाद Internet Service Provide यानी ISP इसको इन आप्स का डाटा एक्सेस ना करने देने और Telecom Company को इन ही Network ना मुहिया कराने का आदेश दिया जाएगा उसके बाद ये Apps काम करना पूरी तरह से बंद करने कैसे बंद होगा Apps का एक्सेस यूजर्स को जो कंपनिया Internet Network देती हैं जैसे एटल, जियो, बेहसे न लावी ये दो तरीके से Internet Network देती हैं एक तो Mobile Connection के जरिए और दूसरा Broadband Network के जरिए इन कंपनियों के Network को यूजर को काम देने का काम ISP करते हैं इनी के जरिए पूरी दुनिया का डाटा आता है यानि दुनिया के किसी भी देश से जो भी डाटा भारत आएगा वो ISP के जरिए ही आएगा इसी तरह जो डाटा भारत से विदेश जाएगा वो भी ISP के जरिए ही जाएगा तो सरकार ये निर्देश के बाद किसी भी वेबसाइट पर या एब को बैन करने के लिए इंटरनेट कमपनियों को बस एक फिल्टर लगाना होता है उसके बाद यूजर्स इस पर मौजूद कोई भी डाटा एकसेस नहीं कर पाते है लोगों के पर्सनल डाटा का क्या होगा चाइनीज अप्स का इस्तिमाल करने यूजर्स को अपना जरूरी डाटा और डॉक्यूमेंट्स को जल्दी ही अपने मॉबाइल बे डाउनलूट कर लिला चालिए क्योंकि एक से दो दिन में ये अप्स पूरी तरह से बंद हो जाएंगे सभी अप कंपनियों के सरवर्चीन में है यदि तकनीकी तौर पर ये कंपनियां लोगों की डाटा डिलीट नहीं करती है तो उनका डाटा डिलीट नहीं होगा लेकिन इसके बावजूद यूजर्स अपने डाटा एक्सेस नहीं कर पाएंगे यानि वे अपने वीडियो, फोटो, फाइल साधी को आगे नहीं देख पाएंगे क्या एप भी डिलीट हो जाएंगे एप्स डिलीट नहीं होंगे, उन्हें आपको खुट डिलीट करना पड़ेगा बस आप सर्वर तक नहीं पहुच पाएंगे यानि आप अपने फाइल, फोटो और वेडियो बगारा नहीं देख पाएंगे क्या जिनके मोबाइल में पहले से एप है वे इन्हें यूज़ कर पाएंगे बिल्कुल नहीं, ये एप्स पूरी तरह से बैन हो गए हैं और कोई फरक नहीं पड़ता कि आपने एप्स पहले डाउनोड किये थे या आप डाउनोड किया है भारत में कोई भी नागरिक इन एप्स को इस्तिमाल नहीं कर सकेगा चीनी एप्स किस तरह की प्राइवेसी को तोड़ रहे थे चीनी एप्स असुरक्षित थे क्योंकि आप जब भी कोई भी आप इंस्टॉल करते हैं तो आपकी मंजूरी दे चुके होते हैं कि वो आपकी फाइल्स, फोटो, वीडियो यह सब एक्सेस कर सकते हैं और आपके इस डाटा का उनने क्या करना है वो उस कंपनी पर निभर करता है कुछ संसान बकाइदा अनुमती लेते हैं कि वे आपके डाटा का इस्तिमाल कर सकते हैं कुछ संसान इस्तिमाल करने के अनुमती नहीं लेते हैं लेकिन कई कंपनिया बिना अनुमती के भी डाटा चोरी करते हैं फिलहाल भारत चीन के भी जो परिस्तिती है उसमें चीनी कंपनिया हमारी डाटा का कुछ भी कर सकते हैं चीन का पुराना रिकॉर्ड भी इस मामे में विश्वस्निन नहीं है साइबर हमलों में भी वो माहिर हैं इसलिए सरकार ने सोच समझ कर पैस्ता लिया है क्योंकि इन एप्स का इस्तेमाल सरकार और सैना से जूड़े लोग भी करते हैं पुटसाहन मिले तो भारत में भी बन सकते हैं ऐसे आप दाधीच का कहना है कि चीन वैसे भी को सौफ़वेर पावर नहीं है वो हार्डवेर पावर है और ऐसे एप्स हम अपने देश में भी बना सकते हैं लेकिन सिर्फ थोड़े से आर्थिक पुटसाहन के जरूरत है अभी हमें स्टार्टप के लिए बहुत संगर्श करना पड़ता है और हमारे कई सौफ़वेर डिवलपर विदेशी कंपनियों के लिए काम कर रहे है इसलिए भी नहीं बनाते क्योंकि भारत में पहले से ही मौझूद है विदेशी आप इसके लावा हमारे आप बहुत बड़ी संख्या में विदेशी आप्स मौझूद है जो की काफी पॉपुलर भी है इसलिए देशी स्टार्ट अप्स ऐसे आप नहीं बनाते है जबकि चीन में अधिकतर विदेशी आप्स बैन है इसके चलते वहाँ लोकल आप्स ज्यादा बनती है वहाँ सरकार को साहन भी ज़्यादा देती है लेकिन हमारे आप्स भी दुनिया में पॉपुलर हो सकती हैं बस थोड़ा नया पन लाना होगा हमारे देश के भी कई आप्स पॉपुलर हैं जैसे पे टीम, शेयर चैट, फ्लिप काट आदी तो दोस्तों इसी तरह की बाकी अप्डेट्स को जानने के लिए हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और साथ ही बेला आइकन को दबाना नापूलिएगा जिससे आपको हर अप्डेट की मोडिफिकेशन मिलती रहे तो बन रहे हमारे साथ और देखते रहे ओके क्रेडिट ओकी क्रेडिट भरोसा व्यापार का